मैं यशवंत कुमार स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel tech seek pro में। तो सबसे पहले आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद कि आप लोगों ने इस चैनल के सब्सक्राइबर की सदस्य संख्या को 700 तक पहुंचा दिया है। आपके इस लव और सपोर्ट के लिए आप सभी का मैं तहे दिल से शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने इसे इतना ज़्यादा लाइक किया, इतना ज़्यादा पसंद किया। आपके मोटिवेशन की वजह से ही हम लगातार वीडियो को बना पाते हैं। एक अपने अंदर एक नई एनर्जी होती है कि आपके लिए कुछ स्पेशल किया जाए, कुछ अच्छा किया जाए। हर एक वीडियो में कुछ ना कुछ नया करने की कोशिश की जाती है। तो आशा करते हैं फ्यूचर में भी आप लोगों का ऐसे ही प्यार और स्नेह मिलता रहेगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि अपने पिछले वीडियो में हमने डिस्कस किया था सोल्डरिंग और ब्रेजिंग के बारे में, इस वीडियो में हम पढ़ने जा रहे हैं रिवेटिंग के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQ के बारे में। तो जिनका भी सात तारीख को NFL का एग्ज़ाम है या फिर पाँच तारीख को UPRVUNL का एग्ज़ाम है, उनके लिए ये वीडियोज़ रामबाण साबित होने वाली हैं। आपके पेपर में कोई भी क्वेश्चन इस वीडियो से वैसे बाहर नहीं जाने वाला है या फिर इसके कंसेप्ट से आपको बाहर नहीं जाने वाला। अगर आप इस वीडियो को पूरा केयरफुली देखते हैं, कंसेप्ट को समझते हैं, तो जाहिर सी बात है आप लगभग 90% प्लस अटेम्प्ट करके आने वाले हैं। ठीक, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बता दें, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन जरूर दबा लें, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So let's start the topic. So सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, Snap head rivet के हेड की ऊंचाई का मानदंड क्या होता है। कहने का मतलब है जो Snap head rivet होता है उसके हेड की ऊंचाई कितनी रखी जाती है। ठीक, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया। तो जनरली जो Snap head rivet होता है उसके हेड की जो ऊंचाई होती है तो 0.7 से लेकर के 0.75 डी के बीच में रखी जाती है। ठीक, तो अगर 0.75 ऑप्शन में नहीं दिया गया है तो आप 0.7 की तरफ जा सकते हैं। ठीक, तो क्या हो जाएगा, Snap head rivet की जो ऊंचाई होती है वो 0.7 से लेकर के 0.75 डी के बीच में होती है, जहाँ डी क्या होता है, डायमीटर होता है। ठीक, किसका, जहाँ पर डी क्या होता है उसका डायमीटर होता है, जो भी Rivet वगैरह होती है। ठीक, तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है दो नंबर क्वेश्चन में, एक रिवेटेड जॉइंट में प्लेटों के एज को साधारणतया एक दूसरे के ऊपर रखकर Rivet किया जाता है, इस जॉइंट को कहते हैं। ठीक, क्या कह रहा है कि एक Rivet जॉइंट है जिसमें क्या करें, प्लेट के एजों को एक दूसरे के ऊपर रख के, मीन्स कोई एक हमारी Rivet की प्लेट है, दूसरी Rivet की प्लेट को हमने प्लेट को क्या किया, इसके ऊपर रखकर हमने यहाँ पर रिवेटिंग कर दी। तो जब एजों को क्या करते हैं, एक दूसरे के ऊपर रख के रिवेटिंग करते हैं तो कौन सा जॉइंट होता है, Lap joint हो जाता है। ठीक, और अगर इसे एक दूसरे के ऊपर ना रख के इनके एजों को क्या करें, कुछ इस तरीके से सटा के फिर यहाँ एक स्ट्रेप पट्टी लगा के फिर रिवेटिंग करें तो ये क्या हो जाएगा, ये Butt joint के अंतर्गत आ जाएगा। ठीक, यहाँ पर Snap head के बारे में पूछा गया था तो इसके बारे में थोड़ा और डिटेल जान लीजिए। जो ये Snap head rivet होता है, कई बार पूछा जाता है कि इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग बेसिकली जो स्ट्रक्चरल वर्क होता है, सीधा सीधा यही शब्द आपके एग्जाम में आता है कि जो स्ट्रक्चरल वर्क होता है वहाँ पर कौन सा हेड प्रयोग, कौन से हेड Rivet का प्रयोग किया जाता है। या पूछते हैं कि संरचनात्मक कार्य में किस प्रकार के Rivet का उपयोग किया जाता है, तो होता है Snap head rivet. अब संरचनात्मक या फिर स्ट्रक्चरल वर्क मतलब क्या हो गया, जैसे पुल का निर्माण हो गया, फैब्रिकेशन वर्क हो गया, तो इन सब जगहों पर किसका प्रयोग करते हैं, Snap head rivet का प्रयोग करते हैं। ठीक, एक इसी से मिलता जुलता कंसेप्ट होता है, वो भी कई बार पूछा जाता है, उसे हम कहते हैं Pan head rivet. तो Pan head rivet का अगर पूछा जाए तो इसका प्रयोग कहाँ करते हैं, तो, तो इसका हेड होता है काफ़ी ज़्यादा मजबूत होता है, इस कारण इसका प्रयोग हैवी कंस्ट्रक्शन ड्यूटी में, ठीक, या फिर कह लिया जाए हैवी ड्यूटी उपयोग में या भारी कंस्ट्रक्शन कार्यों में इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे गार्डर हो गया या फिर इंजन में करते हैं या फिर वायलर वगैरह में करते हैं, जहाँ पर हैवी ड्यूटी होता है, भारी कंस्ट्रक्शन कार्य होता है, वहाँ पर पैन हेड प्रयोग करते हैं और जनरल साधारण वर्क में क्या करते हैं, Snap head का प्रयोग करते हैं। तो आपको क्लियर होना चाहिए। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन नंबर क्वेश्चन की तरफ। एक रिवेटेड जॉइंट में प्लेटों के सिरों के साथ मिलाकर रखा जाता है और कवर प्लेट लगाकर जोड़ा जाता है, इस जॉइंट को क्या कहते हैं। ऊपर वाले क्वेश्चन में हमने आपको क्लियर कर दिया था कि यदि प्लेट को क्या करते हैं, एक दूसरे से सटाकर उनको एजो को रखते हैं, ऊपर फिर क्या लगाते हैं, कवर प्लेट लगाते हैं, फिर रिवेटिंग करते हैं, तो उसे क्या कहा जाता है, उसे Butt joint के अंदर रखा जाता है। आप लोगों को क्लियर होना चाहिए, इसे क्या कहते हैं, Butt joint कहते हैं। Lap joint और Butt joint, यही दो आपसे क्या होते हैं, बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चार नंबर क्वेश्चन क्या पूछा गया है, तो एक Rivet जॉइंट में एक समान पंक्ति में दो निकटवर्ती रिवेटों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, Pitch कहते हैं। आप सभी को पता है कि एक ही अक्ष पर लगी दो रिवेटों के केंद्रों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं, Pitch कहते हैं। मीन समान पंक्ति है, अब जो दो निकटवर्ती Rivet है उनके बीच की जो दूरी होगी वो क्या होगी, Pitch होगी, जिसे सीम के समानांतर मापा जाता है। तो यह प्रायः कितना होता है, ठीक, तो यहाँ पर पूछा गया है जो ये Pitch होती है इसे क्या करते हैं हम, सीम के समानांतर मापते हैं, तो इस ये कितनी होती है यही यहाँ पर क्या किया गया है, पूछा गया है इस क्वेश्चन में आपसे। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का उत्तर क्या हो जाएगा, पूछ रहा है कि P बराबर Pitch बराबर कितना होता है, तो यहाँ आप सभी को क्लियर होना चाहिए P बराबर होता है थ्री डी, ठीक, Pitch बराबर होता है तीन गुणे डायमीटर, जहाँ पर D क्या होता है, जो हम Rivet प्रयोग कर रहे होते हैं उस Rivet का क्या होता है, डायमीटर होता है, तो तीन गुणे Rivet होल का व्यास, यही इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। ठीक, मीन्स एक समान पंक्ति में निकटवर्ती पास पास की Rivet होती है उसके बीच की दूरी को Pitch कहते हैं, Pitch बराबर कितना होता है, थ्री इंटू डी होता है, जहां पर डी क्या हो जाएगा, डायमीटर ऑफ द Rivet हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, एक रिवेटेड जॉइंट में एक ही Rivet होल के सेंटर से प्लेट के निकटवर्ती एज की न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं। मीन्स मान लीजिए कोई Rivet जॉइंट हम लगा रहे हैं, अब Rivet के सेंटर से, ठीक, Rivet होल के सेंटर से प्लेट की जो निकटवर्ती दूरी होती है इसे क्या कहा जाता है, यही आपसे इस क्वेश्चन में ये पूछने की कोशिश कर रहा है। तो इसे क्या कहते हैं, इसे Margin कहते हैं। क्या कहा जाता है इसे, Margin कहा जाता है। Margin क्या होता है, यह Rivet के केंद्र से प्लेट के किनारे से निकटतम दूरी होती है। ठीक, प्लेट के किनारे की क्या होती है, निकटतम दूरी होती है। और Margin कितना होता है, 1.5 इंटू डी होता है। ठीक, 1.5 डी होता है, जहां पर डी क्या होता है, डायमीटर ऑफ द Rivet होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए तो टूल की एक श्रेणी को दिया गया नाम है डॉली, जिसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर पूछा गया है डॉली एक प्रकार का टूल होता है जिसका प्रयोग किस लिए किया जाता है, तो इसे सीट मेटल में हम प्रयोग करते हैं, लेकिन इसका उपयोग क्या होता है यही पूछा गया है। तो बेसिकली जो डोली होता है इसका उपयोग Rivet के हेड को सहारा देने के लिए किया जाता है। ठीक है, तो अब यहाँ ये सोल्डरिंग है, पियर्सिंग है, टेस्टिंग है, तो इसमें हम प्रयोग करते नहीं। तो पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा कि सीट मेटल की शेपिंग करने में इसका प्रयोग किया जाता है। मीन्स जब हम क्या कर रहे होंगे, हेड को आकार दे रहे होंगे, तो नीचे से उसको सपोर्ट देने के लिए, हेड को सपोर्ट देने के लिए हम क्या करते हैं, डॉली का प्रयोग करते हैं। ठीक, इसके फेस पर Rivet के ही हेड का आकार का क्या होती है, कैविटी बनी होती है पहले से ही, जिसमें हम क्या करते हैं, Rivet के मीन्स हेड को सहारा देते हैं, जिससे उसकी शेप खराब नहीं होती और वो सुरक्षित रह जाती है। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, यदि एक Rivet जॉइंट में Rivet का व्यास स्मॉल डी और प्लेट की थिकनेस स्मॉल टी है तो अरविंद का नियम क्या कहता है। ठीक, तो यहाँ पर बेसिकली ये पूछ रहा है कि एक Rivet जॉइंट है कोई, जिसमें जो हम Rivet प्रयोग कर रहे हैं उसका व्यास क्या है, स्मॉल डी है, और जो हम थिकनेस प्लेट प्रयोग कर रहे हैं उसकी थिकनेस कितनी है, तो उसकी थिकनेस है स्मॉल टी। तो यहाँ पर अरविंद का नियम क्या कहता है, तो अरविंद के नियम के अनुसार बेसिकली क्या है, इस सीट मेटल में, इन सॉरी Rivet जॉइंट में एक नियम है, वो अरविंद का नियम हो चाहे जो भी हो, डायमीटर निकालने के लिए बेसिकली, ठीक है, वो डायमीटर निकालने के लिए है। तो Rivet ये डायमीटर कैसे निकालेंगे, तो प्लेट की थिकनेस के टर्म में इन्होंने बताया था कि डायमीटर कैसे निकाल सकते हैं। तो अगर जो मीन्स यहाँ पर प्लेट की थिकनेस है वो इंच में दी गई है तो डायमीटर होता है 1.2 अंडर रूट टी, कितना हो जाता है, 1.2 अंडर रूट टी हो जाता है अगर टी किस में दिया गया है, इंच में दिया गया है। अब मान लो टी इंच में नहीं दिया गया है, टी किस में दिया गया है, मीट्रिक में दिया गया है। ठीक, तो वहाँ पर कैसे निकालेंगे, तो वहाँ पर डी बराबर निकालते हैं सिक्स रूट T. T किसके द्वारा निकालते हैं? डी बराबर होता है सिक्स अंडर रूट टी। ये बेसिकली कब होता है? ये बेसिकली होता है जब हमें टी का मान किसमें दिया जाता है, सेंटीमीटर में दिया जाता है। मान लो टी का मान सेंटीमीटर में ना हो करके किसमें हो, टी का मान मिलीमीटर में हो, तो कैसे डी निकालेंगे? तो उस समय डी बराबर होता है one point sorry one point nine क्या होता है, one point nine into under root T होता है, जब टी किसमें दिया गया हो, एम एम में दिया गया हो। ठीक, तो ये जब टी सेंटीमीटर में होता है तो डी बराबर six under root T, T M M में हो तो डी बराबर one point nine under root T, अगर टी किसमें हो, इंच में हो तो डी बराबर one point two under root T से कहीं कहीं one point four under root T भी मिल जाता है। तो यहाँ पर कौन सा ऑप्शन मिलता है, डी बराबर सिक्स रूट टी, यही हो जाएगा। ठीक, तो यहाँ से आप समझ सकते हैं कि टी किसमें दिया गया होगा, सेंटीमीटर में दिया गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं, नेक्स्ट यहाँ पर पूछा गया है कि काकिंग और फुलरिंग। इस क्वेश्चन को जानने से, इस क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम थोड़ी और चीज़ें देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे आपको डी निकालने को पता चल गया, आप कैसे निकालेंगे। आपको Margin ऑलरेडी पता है कितनी होती है, वन पॉइंट फाइव डी होती है। नेक्स्ट आपको Pitch ऑलरेडी पता चल गई, जो अधिकतम Pitch होती है कितनी होती है, थ्री डी होती है। अगर कहीं से आपको पूछ लिया जाता है कि न्यूनतम Pitch कितनी होती है, पी की जो मिनिमम वैल्यू होती है वो कितनी हो सकती है, तो ये होती है D plus thirty M M. इसे आप ध्यान में रखेंगे। D plus thirty M M क्या होती है, न्यूनतम Pitch होती है। दो रिविटों के बीच की जो दूरी होगी सेंटर न्यूनतम पी बराबर D plus thirty M M होगी। अब रिविटों की पंक्ति के बीच में अगर लंबवत दूरी देखी जाए, कई बार आपसे पूछ लेता है जो उनके बीच की लंबवत दूरी होती है कितनी होती है, तो होती है two D plus five M M. तो इसे भी आप ध्यान में रखेंगे। अगर जिग जैग रिविटिंग है तो वहाँ पर क्या हो जाएगा लंबवत दूरी, तो वहाँ पर जिग जैग रिविटिंग में क्या हो जाएगा, टू डी के बराबर हो जाता है। ठीक, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि पूछा गया है कॉकिंग और फुलरिंग कार्यक्रियाएं हैं जिनका प्रयोग रिविटेड जॉइंट को क्या करने के लिए किया जाता है। तो बेसिकली जो कॉकिंग और फुलरिंग होती हैं इनका प्रयोग किस लिए करते हैं, तो जंग सॉरी लीक रोधक, लीक प्रूफ बनाने के लिए रिविटिंग सॉरी कॉकिंग और फुलरिंग का प्रयोग किया जाता है। ठीक, कॉकिंग और फुलरिंग किस प्रकार करते हैं इसके फिगर को हम लास्ट में आपको एक्सप्लेन करने वाले हैं। अभी आप यहाँ समझ लीजिए इतने ही कि कॉकिंग और फुलरिंग का प्रयोग किस लिए किया जाता है, तो लीक प्रूफ ज्वाइंट बनाने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा परमानेंट प्रकार का फास्टनर है, कौन सा यहाँ पूछा गया है, कौन सा ऐसा यहाँ ऑप्शन में दिया गया है जो कि क्या है, परमानेंट फास्टनर है। तो यहाँ पर आपको पता होगा cotter joint, flange joint, knuckle joint इस भी क्या है, सेमी परमानेंट है। इनको हम क्या कर सकते हैं, जब इच्छा हो हम इसे डिसअसेंबल कर सकते हैं, कह सकते हैं टेम्परेरी के अंतर्गत मान लीजिए। अब यहाँ पर जो रिबिटेड जॉइंट है ये क्या होता है, परमानेंट जॉइंट के अंतर्गत रखा जाता है। जो रिबिटिंग हो गया या फिर ब्रेजिंग हो गया, वेल्डिंग हो गया, इसको किसके अंतर्गत रखते हैं, रिबिटेड जॉइंट को, वेल्डिंग को, ब्रेजिंग को परमानेंट फास्टनिंग के अंतर्गत रखते हैं। कई जगहों पर रिवेटेड को सेमी परमानेंट के अंतर्गत भी रखा जाता है, ठीक। तो बट मैक्सिमम कंडीशन में क्या होता है, वैसे अगर देखा जाए परिभाषा के अनुसार जब हम इसको क्या करते हैं, Rivet को निकाल रहे होते हैं तो Rivet तो हमारी खराब हो जाती है, बट हमारा वर्क पीस सेफर बचा होता है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो ये सेमी परमानेंट है। बट अगर पुल वगैरह का एग्जाम्पल लिया जाए तो उसके हिसाब से क्या होता है, एक परमानेंट जॉइंट हो जाता है। नेक्स्ट, एक ही पंक्ति, एक ही पंक्ति में हो निकटवर्ती Rivet के सेंटर से सेंटर दूरी जिसे सीम या प्लेट के समांतर मापा जाए उसे क्या कहते हैं? तो आपने ऊपर ही देख लिया था, इसे क्या कहा जाता है, इसे Pitch के नाम से जाना जाता है, ठीक। इसे क्या कहते हैं, इसे Pitch के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, Rivet होल के सेंटर से प्लेट के निकटतम एज के न्यूनतम दूरी को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहा जाता है, Margin के नाम से जाना जाता है। और Margin कितना होता है, 1.5 डी के बराबर होता है, ठीक। ये भी आप ध्यान में रखेंगे। अब कई बार यहाँ Diagonal pitch पूछ ली जाती है, तो अगर Diagonal pitch आपसे पूछी जाए तो उसकी वैल्यू कितनी होती है, Diagonal pitch होती क्या है? तो एक ही प्लेट पर दो जो समानांतर एक्सिस पर Rivet प्रयोग किए जाते हैं उनके बीच की हम दूरी जब विकर्णता मापते हैं, जैसे मान लीजिए एक ये सेंटर, एक ये सेंटर, यहाँ पर Rivet लगे हुए हैं, यहाँ पर लगे हुए हैं, अगर इन दोनों के बीच की दूरी या इन दोनों के बीच की दूरी मापी जाए, जो विकर्णता मापी जाती है, तो यहाँ पर इसे Diagonal pitch कहते हैं। और ये Diagonal pitch कितनी होती है ये भी कई बार एग्जाम में पूछी जाती है। तो ये होती है two P plus D upon three. यहाँ पर डी क्या है, Rivet का डायमीटर है, पी क्या है, Pitch है, ठीक। तो पी डी क्या हो जाएगा, two P plus D upon three हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर हम आपको दिखाने वाले हैं कि काकिंग क्या होती है और फुलरिंग क्या होती है, ठीक। तो आप काकिंग और फुलरिंग को आप थोड़ा सा समझ लीजिए, क्योंकि हर एक एग्जाम में बेसिकली ये पूछा जाता है। तो अगर आपसे काकिंग पूछा जाता है तो कॉकिंग क्या है, एक प्रकार का टूल होता है, जैसे आपने देखा होगा प्रेशर वेजल्स हो गए या बॉयलर हो गए, पानी के टैंक हो गए, तो वहाँ पर जो उनकी बनावट होती है उसमें हमें क्या करना होता है, काफ़ी फ्लूइड टाइट जॉइंट बनाना होता है। ऐसा जॉइंट बनाना होता है जिसे कोई भी फ्लूइड जैसे वाटर हो या फिर स्टीम वगैरह हो वो लीक ना कर पाए, बहुत बढ़िया से लीक प्रूफ हो, फ्लूइड टाइट हो, कोई लीकेज की संभावना ना हो उसमें। तो उसमें क्या करते हैं, सबसे पहले रिवेटिंग की जाती है। रिवेटिंग के बाद उसको लीक प्रूफ बनाने के लिए कॉकिंग और फुलरिंग प्रक्रिया का प्रयोग किया जाता है। कॉकिंग क्या होता है, बेसिकली ये जो फ्लैट कोल्ड चीजल आपने देखा होगा उसी के आकार में इस ये जो इस प्रकार का ब्लंट टूल होता है। कॉकिंग क्या होता है, एक प्रकार का ब्लंट टूल होता है, ठीक, जिसके फेस की चौड़ाई आपसे पूछ ली जाती है तो ये कितना होता है, पाँच एम एम से लेकर के, सॉरी, इसकी जो मोटाई होती है वो लगभग पाँच एम एम होती है, और जो इसकी चौड़ाई होती है वो कितनी होती है, लगभग चालीस एम एम के करीब होती है। तो इसे क्या करते हैं, इससे हम प्लेट के जो यहाँ पर आप देख रहे होंगे सिरे हैं, इसको क्या कर देते हैं, दबा देते हैं। साथ ही साथ Rivet के सेंटर में भी इसको क्या करते हैं, दबाने का काम करते हैं। तो काकिंग एक प्रकार का औजार है, किसके लिए, शीट मेटल का, सॉरी रिवेटिंग का एक प्रकार का औजार है, जिसका प्रयोग प्लेट के किनारों को, यहाँ पर जो प्लेट के किनारे दिख रहे होंगे इनको, प्लेट के किनारों को तथा Rivet के हेड को, यहाँ पर जो Rivet का हेड है इसको भी क्या करते हैं, प्लेट की सतह से बिल्कुल फ्लूइड टाइट जॉइंट बनाता है। मीन्स यहाँ पर ये प्रेशर लगा के दबा के इसको इससे दबा देता है और इसको भी यहाँ पर दबा देता है, जिससे क्या होता है, लीक प्रूफ जॉइंट आपको प्राप्त हो जाता है। ठीक, इसे आप कंप्रेस्ड एयर के द्वारा भी ऑपरेट कर सकते हैं या फिर इसे बाई हैंड के द्वारा भी ऑपरेट किया जा सकता है। ठीक, तो जो Caulking tool है इसे हम क्या कर सकते हैं, प्लेट की एजों के साथ साथ जो Rivet के हेड होते हैं इसके सिरों को भी क्या करते हैं, अच्छे से दबाते हैं, जिससे लीक प्रूफ जॉइंट प्राप्त हो सके। और जो Fullering tool होता है ये भी Caulking tool ही होता है, बट अंतर क्या होता है, जो ये Fullering tool होता है जो इसकी थिकनेस होती है प्लेट की थिकनेस के बराबर होती है। अभी ऊपर आपने देखा यहाँ पर जो इसकी थिकनेस थी प्लेट की थिकनेस से कम थी, बट यहाँ पर जो इसकी Fullering tool की थिकनेस होती है ये क्या होती है, बिल्कुल प्लेट के जो थिकनेस होती है इसके बराबर होती है। इसका भी काम क्या होता है, जो दूसरी वाली प्लेट होती है इसको पहली वाली प्लेट की पूरी सरफेस के एज से क्या करते हैं, कसकर उसको प्रेस कर देती है, दबा देती है, जिससे क्या हो सकता है, क्या किया जाता है, फ्लूइड टाइट जॉइंट प्राप्त किया जाता है। कई बार पूछा जाता है जो Fullering tool होती है या Caulking tool होती है, इसको प्रयोग करने से पहले जो Rivet के एज होते हैं इनको कितनी डिग्री पर बेवल किया जाता है, सॉरी Rivet के एज नहीं, जो यहाँ पर इस प्लेट के एज हैं, सीट के एज हैं, इनको कितनी डिग्री पर बेवल किया जाता है, तो इनको 80 डिग्री पर बेवल किया जाता है, ये आप ध्यान में रखेंगे। प्लेट पर काकिंग और फुलरिंग आसानी से की जा सके इसलिए प्लेट के एजों को क्या करते हैं, 80 डिग्री पर लगभग बेवल करते हैं। ठीक है, कॉकिंग इंटरनल भी हो सकती है, एक्सटर्नल भी हो सकती है, बट आपको इतना ध्यान रखना है कि इसका प्रयोग क्या होता है, तो लीक प्रूफ जॉइंट बनाने के लिए बेसिकली इसका प्रयोग किया जाता है। जो फुलरिंग होता है इसकी चौड़ाई प्लेट के एज की बराबर होती है और प्लेट के एज के और जो Caulking tool होता है उसका चौड़ाई क्या होता है, कम होता है। ठीक, तो प्लेट के एज के साथ साथ Rivet के हेड को भी दबाती है, लेकिन Fullering tool केवल प्लेट के एज को ही दबाकर लीक प्रूफ जॉइंट बनाने का कार्य करती है। तो इतना आशा करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई भी डाउट आपको नहीं होगा। नेक्स्ट अगर बात की जाए कि और क्या एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है आपसे रिवेटिंग वाले चैप्टर से, तो नेक्स्ट यहाँ पर पूछा जाता है रिवेटिंग के दोष के बारे में, डिफेक्ट इन रिवेटिंग, कि रिवेटिंग करते समय कौन-कौन से दोष होते हैं बेसिकली। तो सबसे पहला है यदि एज से Rivet के सेंटर के बीच की दूरी कम है, आपने देखा Margin कितनी थी, 1.5 डी थी, अब इससे क्या हो जाती है, Rivet के एज से सेंटर के बीच की दूरी कम हो जाती है। मीन्स यहाँ पर आपका ये एज है, ये हमारी पूरी क्या है, यहाँ पर आपकी फर्स्ट Rivet की सेंटर है, अब जो ये दूरी है ये क्या है, 1.5 से कम हो जाती है, तो इस दशा में इस, इस स्थिति में क्या हो जाता है, जो एज होते हैं उसकी स्प्लिटिंग हो जाती है। तो आपको ध्यान में रखना है कि स्प्लिटिंग का दोष कब होता है, तो जब होता है जब Rivet के सेंटर के बीच की जो दूरी होती है वो क्या होती है, Rivet के एज से सेंटर के बीच की दूरी क्या हो जाती है, बहुत कम हो जाती है, तो उस दिशा, उस दशा में स्प्लिटिंग का दोष हो जाता है। नेक्स्ट अगर पूछा जाए कि Gapping कब होती है, तो यदि एज से Rivet के सेंटर के बीच की दूरी अधिक हो जाए, ठीक, जो आपकी डिजायर्ड Margin है उससे क्या हो जाता है, अधिक हो जाता है उसके बीच की दूरी, तो इस कारण क्या हो जाती है, Gapping आ जाती है। यहाँ पे आपने देखा लगभग इतनी दूरी होनी चाहिए थी, इतना ना होके कितना हो गया, यहाँ तक की दूरी हो गया, यहाँ तक की दूरी हो गया। तो यहाँ पर आपको सीधा सीधा देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर क्या हो रहा है, Gapping की समस्या आ रही है। यहाँ पर स्प्लिटिंग हो जाती है, नीचे की तरफ स्प्लिट हो जा रही थी ऊपर वाली कंडीशन में, इस वाली कंडीशन में क्या हुआ, यहाँ पर ये Gapping की समस्या हो गई। तो स्प्लिटिंग कब होगी, जब एज से सेंटर के बीच की दूरी कम होगी। Gapping कब होगी, जब एज से Rivet के सेंटर के बीच की दूरी ज़्यादा होगी। नेक्स्ट यहाँ पर पूछा जाता है आपसे, यदि Rivet के Pitch का व्यास बहुत कम है तो कौन सा दोष उत्पन्न होता है, या इसी को उल्टा पूछ लेते हैं कि धातु की टियरिंग कब होती है। तो यदि Rivet का जो Pitch व्यास है वो बहुत कम है, इस डी आपने देखा था वो प्लेट की थिकनेस की तुलना में हम लेते थे सिक्स अंडर रूट टी, कुछ इस प्रकार से लेते थे। तो अगर इससे क्या है कम है Rivet का व्यास, तो Rivet की सेंटर लाइन के साथ धातु की क्या हो जाती है, टियरिंग हो जाती है। यहाँ पर धातु क्या करती है, टियर हो जाती है। दूसरा, यदि Rivet का Pitch व्यास बहुत अधिक है तो इसके कारण रिवेटों के बीच क्या हो जाती है, बकलिंग हो जाती है। यहाँ पर ये जो दोष दिखाया गया है क्या है, यहाँ पर ये बकलिंग का दोष दिखाया गया है, ठीक। तो ये दोनों आपको ध्यान में रखना है। टियरिंग कब होती है, जब Rivet का डायमीटर कम होता है, ठीक, Rivet का Pitch बहुत कम होता है, सॉरी डायमीटर ना कह के क्या होता है, Pitch कम होता है, इस जो दो रिवेटों के बीच की दूरी होती है, सॉरी फॉर that अगर मैंने ऊपर अभी आपसे Rivet का डायमीटर बोल दिया हो तो आप इसको एक बार फिर से समझिएगा कि टियरिंग और बकलिंग क्या होती है। बेसिकली यहाँ पर जो Pitch की डिस्टेंस होती है, यदि Rivet के Pitch क्या है बहुत कम है, मीन्स दोनों Rivet क्या है पास पास लगी हैं, तो उस दिशा में क्या हो जाएगा, धातु की टियरिंग हो जाएगी, बीच से वो क्या कर देगी, मेटल को टियर कर देगी। और यदि इनके बीच क्या है दूरी ज़्यादा है, मीन्स इनकी Pitch क्या है Rivet की ज़्यादा है, तो इस कंडीशन में क्या होगी, तो इस कंडीशन में Rivet की बकलिंग हो जाती है, ठीक। तो डायमीटर में ना करके इसमें किसमें होती है, Pitch पर डिपेंड करती है। एक बार फिर से देख लेते हैं इसको। सबसे पहले यदि एज से Rivet के सेंटर के बीच की दूरी कम है तो उस दिशा में एज की स्प्लिटिंग हो जाएगी। अगर एज से Rivet के सेंटर के बीच की दूरी ज़्यादा है तो Gapping हो जाएगी। नेक्स्ट, यदि Rivet की Pitch कम है तो Pitch कम होने से टियरिंग हो जाएगी, और अगर Pitch बहुत अधिक है तो क्या हो जाएगी, बकलिंग हो जाएगी। तो ये कुछ ऐसे दोष हैं Rivet से जो कि आपसे एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं, तो आप इसको भी कंप्लीट करके जाइएगा। कई बार यहाँ से भी क्वेश्चन डायरेक्टली आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई डाउट होता है रिवेटिंग वाले चैप्टर से रिलेटेड, या कोई ऐसा क्वेश्चन है जो आपको समझ में ना आया हो, या पहले से भी आपके कोई doubts हैं, तो वो भी क्या कर सकते हैं, आप पूछ सकते हैं। ठीक, बाकी जो इससे कुछ रिलेटेड टूल्स है जैसे Rivet snap है, उसका कार्य क्या होता है, Drift का कार्य क्या होता है, तो ये सभी हमने आपको सीट मेटल वाले चैप्टर में ऑलरेडी बता दिया था। तो आप उसको क्या कर सकते हैं, जाके प्लेलिस्ट से वीडियो को देख सकते हैं। और यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाला बटन दबा लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। So up to next video, keep in touch, bye bye.